दयाराम नाम का एक अमीर सुनार था उसके पास काफी पैसा था दिन रात मेहनत करके उसने काफी पैसा एक कठा कर लिया था दयाराम का एक बेटा था सोनू सोनू काफी बिगडा हुआ था और हमेशा पैसे उड़ाता रहता था उसे पैसो की कोई कदर नहीं थी पिता जी मुझे नई साइकिल चाहिए अभी पिछले महीने ही तो ली थी ना उसका क्या हुआ पिछले महीने ली थी ना पिता जी वो तो अब उससे अच्छी साइकिल आ गई है बाजार में गियर वाली दयाराम अपने बेटे की फर्माईशों से काफी तंग आ चुका था और वो जानता था कि ऐसे पैसे उड़ाना अच्छी बात नहीं है वो एक दिन सोनू को बुलवाता है और बोलता है मैं तुम्हारी फर्माईशों से तंग आ चुका हूँ अब मैं तुम्हें एक रुपया नहीं दूँगा तुम्हें इस घर में रहना हो तो जाकर पैसे कमा कर लाओ पिताजी की डाटने से वो काफी घबरा गया और रोते रोते अपनी मा के पास जाता है मा मुझे कुछ पैसे चाहिए नहीं तो पिताजी मुझे घर से निकाल देंगे मा अपने बेटे के मोह में आके बिना कुछ उसे पूछे उसे एक सोने का सिक्का देती है ये लो बेटा अरे वाह काम बन गया अब मैं जाकर पिताजी को पैसे दे दूँगा और वो मुझे घर से भी नहीं निकालेंगे सोनू शाम को अपने पिताजी के पास जाता है ये लो पिताजी मैं पैसे ले आया दायाराम समझ जाता है कि ये पैसे जरूर अपनी मा से ले कर आया है जाओ बेटा ये सिके जाकर तुम बगीचे में बने कुए में फैंकाओ और कल मुझे फिर से पैसे ला कर दो सोनू बिना कुछ सोचे समझे जाके वो सिके कुए में डाल देता है अगले दिन दायाराम अपनी बीवी को माई के भेज देता है मा के घर से जाने के कारण सोनू को अब समझ नहीं आ रहा था कि वो पैसे कहां से लाए तो वो अगले दिन पैसे कहां से लाए उस बारे में सोचता है हम्, पैसों का क्या किया जाए कहां से लाओं अरे हाँ, दीदी से लेता हूँ वो मना नहीं करेंगी सोनू अपनी दीदी के पास जाता है और उनसे पैसे के लिए बोलता है दीदी ने भी बिना कुछ सोचे भाई के प्यार में आके उसे पैसे दे दिए ये ले सोनू चांदी के सिक्के शुक्रिया दीदी सोनू पैसे लेकर फिर से दयाराम के पास जाता है उसे फिर समझ आ जाता है कि वो पैसे दीदी से लेकर आया है और वो फिर से उसी पैसे को कुउवे फैकने के लिए कहता है अगले दिन दायाराम अपनी बेटी को उसके ससुराल भेज देता है अब क्या करूँ दीदी भी चली गई सोनू के पास अब पैसे का कोई जर्या नहीं बचा था तो वो अगले दिन बाजार जाता है कुछ काम ढूनने और एक दुकान पर काम मिल गया उसे ठेले में बोरियां उठा के रखनी थी पहुत मेहनत मुशक्कत करके उसने वो बोरियां रखी और उसके बदले में दुकानदार ने उसे कुछ रुपे दिये ठका हारा वो पैसे लेकर घर पहुचा बेटे की हाला देखके दायाराम को समझा गया कि आज ये मेहनत करके पैसे लाया है सुबह का ठका हारा सोनू ये सुनते ही आग बबूला हो गया नहीं मैं ये पैसे नहीं फैकूंगा सुभा से मेहनत करके अपनी कमर तुड़वा के मैंने ये पैसे कमाए हैं मैं कैसे फैक दूँ ये सुनके दैराम मुस्कुराए और उसे अपने पास बुलाया और बोले बेटा मैं तुम्हें यही समझाना चाहता था कि ये पैसे हम बहुत मेहनत करके कमाते हैं और हमें इन्हें फिजू के खर्चों में नहीं बर्बाद करना चाहिए हाँ पिता जी मुझे माफ कर दो मुझे पैसों की एहमियत समझ में आ गई है और अब से मैं कभी भी फाल्तू का खर्चा नहीं करूँगा उस दिन के बाद से सोनू समझदार हो गया और अपने पिता जी के काम में हाथ बटाने लगा चांदी के सिक्के देने वाली गाएं जादूई गाएं एक गाओं में रतन और रजत नाम के दो अमीर किसान रहते थे उनके पास खेती के लिए बहुत सारी जमीन थी और बहुत सारी गाएं भी थी वो दोनों और गाएं खरीदना चाहते थे उनके पडोस में मदन नाम का एक गरीब किसान रहता था मदन के पास एक छोटा सा जमीन का टुकड़ा और केवल एक ही गाएं थी मदन के पास जो भी खुछ था वह उससे संतुष्ट रहता था और भगवान को उसके लिए धन्यवाद देता था देखो मदन तो बहुत खुछ लग रहा है एकने गरीबी में ये कैसे खुछ रहता है अगर हम इसके गाएं खरीद लें तो अच्छा रहेगा एक दिन रजत और रतन मदन की गाएं खरीदने के लिए उसके पास आए कैसे हो मदन हम तुमारे गाएं खरीदना चाहते हैं इसके बदले हम तुम्हें दस चानी के सिक्के देंगे मदन अपनी गाएं को बहुत प्यार करता था और उसे बेचना नहीं चाहता था मुझे अपनी गाएं बेचनी नहीं है आप लोग किसी और से गाएं खरीद लें मदन के मना करने पर रतन और रजत बहुत गुस्से में आ गए उन्होंने सोचा कि वो मदन से बदला लेंगे रतन मदन ने हमारा अपमान किया है और गाएं भी नहीं बेची हाँ हाँ रतन हमें अपने अपमान का बदला लेना चाहिए क्यों ना कुछ ऐसा करें कि वह अपनी गाएं बेचने पर मजबूर हो जाए यही हमारा बदला होगा अच्छा अच्छा कैसे हम उसकी फसल नश्ट कर देंगे तो वहाग क्या खाएगा और क्या गाय को खिलाएगा उन दोनों ने रात के समय मदन के खेट चला दिये मदन ने जब यह देखा तो बहुत उदास हो गया हे भगवान यह क्या हो गया अब मैं जीवन यापन कैसे करूँगा कई दिन बीट गए और मदन का सारा राशन खत्म हो गया मदन और उसकी गाएग दोनों भूके थे उसने सोचा अब मैं गाई को कुछ नहीं खिला सकता इसे बेच देता हूँ नया मालिक इसे खाना तो देगा अगली सुभा मदन गाएग और अपनी सारी पूंजी लेकर गाएग बेचने के लिए निकल पड़ा रास्ते में उसने सोचा मेरे पास केवल दस सिक्के हैं रास्ते में कोई चोर या लुटेरा मेरे ये सिक्के छीन लेगा तो बहुत बुरा होगा मैं यह सिक्के अपनी प्यारी गाएग के गले से बांद देता हूँ थोड़ी दूर जाकर वह एक सराई में आराम करने के लिए रुख गया सराई के बाहर उसने गाएग को बांद दिया और खुद अंदर चला गया तभी गाएग के गले में बन्धा चांदी का एक सिक्का नीचे गिर गया सराई के मालिक ने सिक्का किरते हुई देखा और सोचा यह गाएग तो चांदी का सिक्का देती है शायद इसके मालिक को यह बात नहीं पता क्यों न मैं यह गाएग खरीद लूँ? क्या यह गाएग आपकी है? जी हाँ, मेरी है मैं इसे बेचना चाहता हूँ, इसी लिए बाजार ले जा रहा हूँ अब आपको बाजार नहीं जाना पड़ेगा, मैं इसे खरीच लेता हूँ और इसके बदले मैं तुम्हें बहुत से चांदी के सिक्के दूँगा बहुत से चांदी के सिक्के? ठीक है, जैसी आपकी मर्जी सराई के मालिक से सिक्के लेकर मदन अपने घर की योट चल पड़ा घर पहुँचकर वह चांदी के सिक्के गिनने लगा और सोचा कि यह तो इतने सिक्के हैं कि वह अब एक नई गाए खरीच सकता है यह तो पांसो चांदी के सिक्के हैं कुछ ही देर में रतन और रजत वहां आ गए और उसके सिक्के देखकर हैरान रह गए अरे, इतने चांदी के सिक्के? तो बहारे पास कहां से आए? यह सिक्के मुझे मेरी गाए बेचने से मिले हैं भगवान ने मुझे पर कृपा की है और अब मैं बहुत से गाए खरीदूँगा रतन और रजत यह सोचकर उधास हो गए कि उनकी योजना उल्टी पड़ चुकी थी मदनब अमीर बन चुका था किसी को नुकसान पहुँचा कर आप खुश नहीं रह सकते है उनकी यह सकते